नमस्कार आप देख रहे हैं बिहार जारकन का सबसे बड़ा यूट्यूब नुद चैनल लाइब सिटीज और मैं आपके साथ हूँ अभी जीत आज हम पुर्णिया में हैं और हमारे साथ बाचीत के लिए मौजूद हैं पुर्णिया के पूर्व सांसर उदे सिंग और पप्पु सिंग जी आईए बात करते हैं उदे सिंग जी से मैं चुनाव तब लड़ता हूं जब पूर्णिया की जनता चाहे कि मैं चुनाव लड़ू यह मेरे अथ्यास रहा है कई तो चुनाओ ऐसे हुए हैं उनिस सो च्यानवे में compartiny है कि मैं ने चुनाओ लड़ने से ही इनकार कर दिया है कि मुझे लगा कि आशकता नहीं है इस समय चुनाओे मुद्धा जो हैं वो यह कि पूर्णिया के लोग निराश हैं पूर्णिया के लोग जो मैं नहीं चाहता कि वो ऐसा करें लेकिन पूर्णिया के लोग एक तरह से अपनी गलती को मान रहे हैं एहसास कर रहे हैं कि उन्होंने जो 2014 में फैसला लिया था वो गलत था और पूर्णिया का उससे नुकसान हुआ है और इस कारण मैंने दो साल पहले ही तैय कर लिया था कि मैं चुनाओ लड़ूंगा घोशना भी कर दी थी फिर जिस दल में मैं था भारतिय जनता पार्टी उसम मैं आभारी हूँ महागडबंदन के नेताओं का खास करके लालू जी और राहुल जी का कि उन्होंने आगे बढ़कर मुझसे कहा कि मैं चुनाओ उनके तरफ से लड़ूं और मुझे बहुत प्रसनिता है और मैं कॉंग्रेस उमीदवार के तोर पे यहां महागडबंदन का उमीदवार बनके आया हूँ यू समझने कि लोगों का उमीदवार बनके आया हूँ और लोगों का उमीद है कि परिवर्तन होगा यहां और फिर पूर्णिया जहां जैसे चल रही थी चलेगी भाच पाच होड़ने के बहुत सारे कारण थे एक तो दो साल से ढ़ाई साल से मेरे जैसे बहुत सारे लोग असंतुष्ट हो रहे थे कुछ प्रखर होकर बाहर निकला कुछ अभी भी दबा हुआ है भारती जनता पार्टी अपने मूल सिध्धानतों से हटकर सबका साथ सबका विकास के मंत्र को छोड़कर एक प्रचार तंत्र में परिवर्तित हो गई है और ये शायद अमिट शाजी की यूएस पी है खासियत है कि विश्व की सबसे बड़ी पार्टी और नरिन्द मोदी जी ऐसे और हम वैसे लेकिन अर वास्तव में देखा जाया तो जमीन पर कोई काम नहीं हुआ तो एक तो मैं असंतुष तब से चल रहा था और अपनी बात को उनके सामने उजावर कर भी रहा था लेकिन ये तब मैंने फैसला किया पार्टी छोड़ने का जब दल ने अपने आपको एक तरह से नितीश जी के सामने आत्म समर्पन कर दिया और पार्टी को एक गांठ में बांध कर उनके पैरों तर्य रखाए कोई अचिती नहीं था कि 17 सीट नितीश कुमार जी को ये छोड़ाते ये तो पार्टी के साथ अन्याय किया उन्होंने और तब मुझे लगा कि अब इस पार्टी में रहकर इसका भविश्य भी नहीं है क्योंकि जब लोकसभा चुनाओ जहां नितीश जी को प्रधान मंतरी नहीं बनना बीजेपी के किसी नेता को प्रधान मंतरी बनाने के लिए वो लोग काम कर रहे हैं अगर इस समय में वो ऐसा समर्पन कर सकते हैं जे डीउ के सामने तो 2020 में जो चुनाओ होगा विधान सभा का वहाँ अवश्य भारते जनता पार्टी को और भी कम अफसर मिलेगा और ऐसे में नितीश कुमार जी को और ताकत देना ये मुझे मन्जूर नहीं हुआ और मैंने त्याग पर से दे दिया सर अब भास्पा चोड़ कि आया हैं परसे महाले कंदन में आए हैं क्या लगता आओ इस वर के चुनाओं में उसका फाइदा मिलेगा जो भास्पा के कुछ केड़र होट है आपके तरफ आकर सितोंगे मेरा जो रिष्ता अपने बदाताओं से रहा है मेरा जो रिष्टा भारती जन्ता पार्टी के सभी कार्यकरताओं से और बूत के सतर से लेकर उपर तेके कार्यकरताओं के साथ रहा है मुझे लगता है कि हम लोगों ने इतनी चर्चाएं की हैं पिछले 10-12 वर्षों में कि राजनेतिक कार्यकरता पहले समाजिक कार्यकरता होता है फिर राजनेतिक कार्यकरता बनता है कि ये बात उनके जहन में है और समाज के हित के खिलाफ वो पार्टी हित को देखकर नहीं जाएंगे अब कुछ लोग होंगे अपवाद की तौर पर जरूर होंगे लेकिन अवेश्य में कह सकता हूं पूरे जिम्मदारी के साथ की बूट से लेकर उपर तक के कारे करता समाज के हित को देखेंगे और आज पूर्णिया के अगर समाज के हित को देखेंगे तो बहुत जादा उनके पास विकल्प नहीं है ये भी ऐसा भी नहीं होना चाहिए लोग तंत्र में कि लोगों के पास विकल्प की कमी हो जाए लेकिन आज पूर्णिया वालों के पास दो ही विकल्प है या तो वो विनाश करने वाले जो भी वरतमान सांसद हैं उनके साथ जाया जाए या फिर जिन्होंने विकास किया या जो लोग मानते हैं कि विकास हुआ और यहां के समाजिक वातावरन में साकरात्मक सुधार हुआ 2004 और 14 के बीच में उसके साथ जाएं तो मुझे लगता है कि लोगोंने मन बनाया है कि नहीं वो इस बार मेरे साथ जाएंगे इसके अलावा महागटबंदन की जो अपनी ताकत है अपनी शक्ती है वो भी शक्ती बहुत बड़ी शक्ती मेरे साथ जुड़ेगी और इसलिए लगता है कि इस बार पूर्णिया जरूर जीतेगा मुझे ऐसा लगता है आप लोग अगर घूमेंगे या घूम चुके होंगे तो आप खुद ही ऐसास करेंगे कि यह प्रश्णी गलत है विकास और वर्तमान सांसद यह दो एक साथ नहीं हो सकता इन्होंने विनाश किया है अगर यह विकास नहीं करते 2014 की स्थिती पर भी पूर्णिया को छोड़ देते तो भी आने वाले व्यक्ति के लिए काम असान होता इन्हों तो विनाश किया है और मैं सबसे पहले उजागर करना चाहूँगा कानून विवस्था की स्थिती मेरे सांसत बनने के पूर 2004 में पूर्णिया कि स्थिती बहुत खराब थी गंभीर थी एके 47 पे घुरसवार गोली चलाते थे ये बहुत सरल सी बात थी सहद सी बात थी और ऐसा होता था हमारे रुपवली छेतर को तो लोग चंबल की घाटी कहा करते थे सभों के सहयोग से और मैं दुबारा कहना चाहूंगा सभों के सहयोग से इतना सहयोग की मुझे सफलता मिली कि करीब 6-8 महिने में ईसे तत्वों पे लोगों ने अंकुष पाया और 2014 तक तो अधिकांश लोग पूर्णिया के भूल गए थे कि 2004 के पहले की स्थिती क्या थी आज हमनों का दुर्भागे है कि वही स्थिती फिर लोट के आ रही है यहाँ एक बहुत बड़ी बिहार की मंडी है गुलाबा बहुत बड़ा बाजार है अगर आप वहाँ आप जाएंगे तो आपको व्यापारी खुद ही बताएंगे कि रोज लूट पार्ट और एक्स्टॉर्शन का कांट चल रहा है लोग आते हैं दुकान में पिस्टॉल सटा कर कोई 10 लाग रुपे ले जाता है कोई 4 लाग रुपे ले जाता है आरजकता का बिलकुल ऐसी स्थिती बनीवी है दिन दिहारे चौक चौराहे पर लोग गोली चला देते हैं रुपवली में जहां कि मैं जिक्र कर रहा था लोग रात के 12 बजे अपनी पत्नी को बिठा कर जेब में पैसे रखकर मोटर साइकल पर इधर से उधर दोड़ते थे बिना किसी फिकर की की ऐसा होगा आजकल फिर वही हो गया है कि साथ बज़ते बज़ते लोग अपने घरों में बंद होकर दर्वाजा बंद कर लेते हैं बहश्टा चार अब उसकी वो निरंकुष हो गया है ब्लॉक में पुलिस थानों में तो अब निलामी होती है कि आपको ये काम कराना है इतने पैसे लगेंगे गाउं में पंचायतों में जो काम होना था गरीबों के अन्मूलन के लिए उनके साहता के लिए वो कागज पे रह गया है अगर हम सिर्फ बात करें ये जो सोचाले बनाया है इसके घोटाला की और मैं मानता हूँ कि मेरे कारण क्योंकि मैंने इतने सवाल पूछ लिए कि इस जिला को O.D.F. नहीं डिकलेर किया गया ये तो पंचायत और पंचायत को जो इन्होंने O.D.F. डिकलेर किया है आप जाएंगे तो जमीन पे ना आपको कहीं सोचाले मिलेगा जो सोचाले दो-चार बन भी गए हैं उनके पैसे नहीं दिये गए जिनके पास घर नहीं है उनका नाम इंटरनेट के लिस्ट पे है कि फलाने व्यक्ती का सोचाले बन गया उसके नाम पे जो 12,000 रुपे थे वो भी खा लिये गए तो मैं समझता हूँ कि पिछले पांच वर्षों में तो पूर्णिया के साथ जो अन्याय हुआ है उसको अगर मैं गिनवाने लगू तो आपकी पूरी यूट्यूब की वो चैनल भर जाएगी बहुत बहुत बूरी स्थिती है बहुत बूरी स्थिती है अब अब को कि मोदी एकटर यमिगी कितना सार गर रहिए है देखे ना यही तो हासेपद बात है कि BJP की प्रचार तंत्र चाहती है कि ये चुनाओ उधै सिंढ बनाम संतोष कुष्वाँ ना रहे क्योंकि उनको मालूम है कि अगर ये उदैसिंग बनाम संतोष कुषवा हो गया तो संतोष कुषवा का जमानत भी नहीं बचेगा लेकिन वो चाह रहे हैं कि इसको उदैसिंग बनाम नरिंद मोदी कर दिया जाए और लोग समझ रहे हैं इस बात को कि उनके घर में आग लगी भी है तो वो दूसरे के बगीचे में पानी देने कैसे चले जाए अपने घर का आग बुझाएंगे अगर पूर्णिया बनेगा तो देश बनेगा पूर्णिया की सित्य ऐसी रहेगी तो फिर तो मामला बहुत खराब है मैं समस्ता हो कि लोगों ने ये स्पष्ट मत बना लिया अपना कि पहले वो पूर्णिया सवा रेंगे सरकार वहां जिसकी भी बने मुझ में उन्होंने वो शमता देखी है कि जब मैं दस साल तक यहां सांसत था तो केंदर में विपक्ष की सरकार थी, कांग्रिस की सरकार थी मैं भारते जंता पार्टी का सांसत था लेकिन उसके बावजूद भी जो पूर्णिया में विकास का कारे हुआ मेरे लोग अधिकांश लोग बहुत संतुष्ट हैं और बहुत प्यार से उन उस दस वर्षों को याद करते हैं तो उनके दिल में यह कोई फिकर नहीं है कि सरकार किसकी बनती है और नहीं बनती है उनको पूर्णिया बनाना है और यह लड़ाई मेरे बनाम संतोष कुछ वहाई ही रहेगी और जो परिनाम है वो आजाएगा 23 मई को तो यह थे पूर्णिया के पूर्व सांसद उदै सिंग उर्फ पपू सिंग आपने इनकी बाते सुनी इन्होंने कहा कि जनता को उसके भूल का एहसास हो गया है और दुबारा जनता वो भूल नहीं करने जा रही है और फिर से इन्हें सांसद बनाएगी पूर्णिया का आगे जो भी होगा वो 23 मई को पता चलेगा जब बोटों की गिंती होगी फिलाल ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रही है लाइब सिटीज और हमें दीजे इजाज़त नमस्कार